हेलो एवरीवन वेलकम अगेनी लन्वरे दितीमन जैसा कि आपको पता है कि केंद्रे विध्याले संक्टन की तरफ से साड़े चार सो नए स्कूल खोले गए थे जहां 900 सिक्षकों की भरती होनी थी तो अभी नर्शरी प्री प्राइमरी टीचर्स की जो है वो वेकैनसी आई हुई है पलवल केंद्रे विध्याले से तो इसकी में वेबसाइट पर जाकर हम चेक करेंगे यहां पर बिना परिक्षा जो है वो आप लोग टीचर्स बन सकते हैं तो यहां पर जो वेकंसी है, बाल वाटिका अध्यापक पदों की संक्या 2 है, यहां पर योगेतर 12th मांगी गई है, 50% अंकों के साथ, और साथ में आपके पास जो है, दो वर्ष से कमका नहीं होना चाहिए, डिप्लोमा मांगा गया है, नर्सरी टीचर एजुकेशन का, प्री स्कूल एजुकेशन का, अडली चाइल्ड हुड एजुकेशन प्रोग्राम का, या फिर आपने बी एड नर्सरी से किया है, तो भी आप एप्लिकेशन कर सकते हैं एक बात मैं आप लोगों को जो है वो यहाँ पर बताना चाहूंगी कि जिस तरीके से अभी जो लिस्ट निकली है, बहुत सारे स्कूलों में जो है वो सेलेक्शन हो चुका है टीचर्स का, जो लिस्ट निकली है, तो वहाँ पर मैंने देखा कि एंटीटी वाले भी जो है वो प्राइमरी डिप्लोमा किया है तो भी आप यहाँ पर अप्लिकेशन कर दें, साक्षात करकी तिथी जो है वो पहले यहाँ पर निकल चुकी है 25 जुलाई तो वहाँ टीचर्स इनको नहीं मिले तो इसलिए साक्षात करकी तिथी जो है इन्होंने एक और निकाली है 22 अगस् आप लोगों को समय पर पहुंच जाना है केंद्री विध्याले नुहु रोड कारना पलवल एप्लिकेशन फॉर्म जो है इसी वेबसाइट पर आप लोगों को मिलेगी उसे डाउनलोड करना है भरना है अपने डॉकॉमेंट के साथ में समय पर पहुंच जाना है आठ बजे ज लोगों को बताया पार टाइम कॉंट्रेक्च वेबसाइट के लिए रहेगा लेकिन यहां पर पर्मानेंट जो है वेगेंसी बिल्कुल आएंगी यहां पर क्योंकि अब भी जो बिलकुल नए खुले हैं तो इनको जैसे ही अच्छे टीचर्स जो है वो मिल जाएंगे तो उ यहां पर जो है वो 7 नमर पर आप देखिए इंटर्व्यू एप्लिकेशन फॉर्म फॉर पार टाइम कॉंट्रेक्च वल इंटर्व्यू बालवाटिका 3 आप लोगों का एप्लिकेशन फॉर्म है जिसको आपको अच्छे से देखकर और बिलकुल साफ वो लेस्ट में नाम जो है वो मैंने देखा है तो आप लोग अगर यहां पर आप्लिकेशन करना चाते हैं तो प्री प्राइमरी यानि एंटिटी वाले और साथ में जिन्होंने डिलेट किया है वो भी यहां पर आप्लिकेशन कर दें यहां पर केवल वाकिन इंटर्व्यू के आप लोगों को जाना है और कोई एक्जाम आपका नहीं होगा तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में थैंक यू